सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेटर दोस्तो जैसा कि आप वीडियो का थमनेल देख रहे हैं इसके अंदर हमने बताया कि दुनिया का सबसे असान कोशन यूजी सी नेट एक्जाम में आता है और मैं आपको विद लाइव प्रूफ के दिखाऊंगा दोस्तो बिलकुल असान कोशन यूजी सी नेट के अंदर आता है इसका आनसर आप केवल और केवल दो सैकिंड के अंदर दे सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना जिससे आप अच्छे से एक्जाम कर सकें दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा पेड वर्ट्सप ग्रूप भी जोइन कर सकते हैं इसमें हम आपको 10 यूनिट पीडिएफ स्टडी नोट्स दे रहे हैं इसके लावा 2012 से लेके 2019 तक टोपिक वाइज ओल्ड पेपर पेडिएफ दे रहे हैं और इसके साथ साथ 10 यूनिट आल थेोलिटिकल वीडियोस दे रहे हैं और साथ में दोस्तों हम आपको जून 2012 में 10 शिफ्ट के टोपिक वाइज ओल्ड पेपर कोश्चन भी दे रहे हैं अगर किसी दोस्त को ये ग्रूप जोइन करना है तो आप हमें जल्दी से जल्दी मैसेज किजिए नमबर हमने नीचे दिया हुआ है दोस्तों logical reasoning के अंदर वैसे तो बहुत से question important है बहुत से topic important है तो इन सभी को हम step by step यानि की हर एक वीडियो में करेंगे समझने की कोशिस करेंगे लेकिन आज की इस वीडियो में हम analog argument यानि की सादर्श मूलक तर्प के बारे में बात करेंगे और इसको हम कितने असानी से कर शकते हैं ये हम आपको बताएंगे तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले question पे आते हैं ये question देखे दोस्तों हमारा December 2013 के question paper में आया था इसके अंदर क्या है कि ये question number 14 सनी और मंगल दोनों प्रिथवी की त्रहे ही ग्रहे है वे सुरिय से प्रकास ग्रहन करते हैं और प्रिथवी की त्रहे ही सुरिय के चारों तरफ ग्हूमते हैं तो दोस्तों ये definition इन्होंने यहाँ पे दी है तो इसे हमें पढ़के हमें बताना ही कि ये किस तरह का तरक है तो इसमें अगर दोस्तों देखोगे तो इसका अंसर आएगा सादर्श्य मुलक तरक तो दोस्तों मैं आपको बता दो कि सादर्श्य मुलक का मतलब क्या होता है सादर्श्य मुलक का मतलब होता है यानि कि उसके जैसा दिखने वाला ठीक है जिसके अंदर हम किसी चीज का compare करें किसी चीज के साथ तो वहाँ पर क्या होगा साधर रिश्य मुलक तरक होगा और इंगलिश में हम इसे क्या कहते है एना लोजिकल आर्ग्यूमेंट कहते हैं और दोस्तों अभी हम आपको आगे question दिखाऊंगा इसकी हम पहचान कैसे करेंगे इसके अंदर क्या होगा कि हम एक चीज का दूसरी चीज के साथ compare करेंगे और इसमें ऐसे आएगा जैसे की उसकी तरहें इस तरह के हमें sentence से देखने को मिलेंगे जिसे हम बिल्कुल उसानी से पता कर सकते कि इसका अंसर साधर्षिय मुलक है तो चलिए अब हम अगल चोटी चोटी टुकडियों में बांटने से सेना की सकती शीन हो जाती है उसी परकार तो दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं कि इसने काई कि जिस परकार सेना की चोटी चोटी टुकडियों को बांटने से सेना की सकती शीन हो जाती है उसी परकार यानि कि यहां पे एक च logical argument ठीक है दोस्तों तो चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं और दोस्तों ये जो कोशन है इसका अनसर हम बिल्कुल असानी से दो सेकेंड के अंदर दे सकते हैं बस हमें थोड़ा सा परखने की आवशकता है अब ये देखिए दोस्तों दिसंबर 2014 का कोशन पेपर है और इस में compare कर रहा है एक चीज का दूसरी चीज के साथ compare कर रहा है तो यहां पर इस cancer क्या आएगा दोस्तों साधर श्यमूलक तरक आएगा तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना असान है हमारे लिए करना और अगर आप इसे English में पढ़ना चाहो तो English में आपको दिखा देता ह हूँ English के अंदर यह है 22 तो यहां से आप बिलकुल असानी से पड़िक्रिस का अनसर दे सकते हैं तो दोस्तों मेरे को ने लगता कि इससे असान कोई question UGC net के अंदर आ सकता है और यह बहुत ही असान है बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की आव सकता है और अब हम आपको और भी दिखा देता हूँ कि यह question कितनी बार repeat हुआ है यह देखे दोस्तों दिसम्बर 2015 के अंदर question आया है question number 31 इसके अंदर इन्हों ने कहा है कि 6 को का रोजगार पूरो प्रिक्शन बिलकुल उचित है क्योंकि चिकत्सको वस्तुकारों अभी अंताओ जो इस समय न्यूक्त है को ऐसे प्रिक्शन का सामना करना पड़ा तो दोस्तों इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर compare किया हुआ है शिक से खोगे चिकत से खोगे वस्तुकार होगे इन सभी का compare किया हुआ comparison कर रहे तो यहां पर क्या आएगा इस cancer दोस्तों इस cancer आएगा सा अगला कोशन देखते हैं और अगर आप ये English में देखना चाहो तो English में मैं दिखा देता हूँ आपको ताकि ये देखे ये अपना 31 English में यहां पर आप आशानी से देख सकते हैं तो अगला कोशन हम देखते हैं कि किस तरह से repeat हुआ है ये देखे दोस्तों जुलाई 2016 का सी हुई दुनिया है ऐसा ऐसंगत कथन है जैसा यह की बाजरे के खेत में केवल एक दाना उगेगा तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते कि प्रिथवी जो है उसका कंपेर किया जा रहा है बाजरे के खेत में जो बाजरा उगाते हैं दाने उगाते हैं उससे इसका कंपेर क्या जा रहा है यहां पर आप देख सकते हैं कि जैसा की इन्हों ने यहां पर दिया हुआ है यहां पर यह देखिए तो यहां पर बिल्कुल आसानी से इसका अंसर दे सकते हैं इसका अंसर होगा सादर से मुलक तर्क ठीक है तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना आसान है क इतना असान है और लग भग हर बार ये कोशन पूछा जा रहा है और अभी हमारा जो कोशन पेपर हुआ था जुलाई 2018 का उसमें भी आया था अब ये देखे जनवरी 2017 का कोशन पेपर है इसके अंदर भी इन्होंने ये देखी महिलाव तथा प्रूसों की प्रजनातमक क्रिया विधी अलग-अलग हो सकती है और ये देखे आगे पढ़ोगे तो इसमें देखे ये लिखावा है उसी तरह जिस प्रकार किसी पक्षी के पंखो को अब देखे यहाँ पे जो महिला और प्रूस है उसका कंपेर किसके साथ किया जा रहा है पक्षियों के साथ कंपेर किया ज मिलेगा यहां पर आप इसे इंग्लिस में देख सकते हैं और आगे हम आगे देखते हैं आगे कभी ये रिपीट हुआ है देखी अब ये देखी दोस्तों ये आ गया हमारा नवंबर 2017 का पीछे आया था जनवरी 2017 में या निकी हर कोशन पेपर में ये रिपीट हो रहा है ये को कंपेर किया जा रहा है जैसे गिलास में बर्फ ठीक है इसमें कंपेर किया जा रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जहां पर हम कंपेर करते तो उसकांसर क्या आएगा दोस्तों उसकांसर आएगा सादर्श्य मूलक तो दोस्तों इस कोशन अगर ये कोशन आ जाए तो ये question तो definitely ठीक होना ही चाहिए किसी भी हालात में और एक चीज और देखना दोस्तों अगर कहीं ऐसा ना हो कि option के अंदर सादर से मुलक दिया हो और वहाँ पे compare ना किया गया हो ठीक है हमें ये देखना जुरूरी है कि वहाँ पे comparison है या नहीं है comparison होगा तभी उसका answer के आएगा सादर से मुलक आएगा तो थोड़ा सा ये भी ध्यान देने किया हो सकता है कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपको बता रहा हो कि सादर से मुलक आएगा और question कोई अलगी आजाए उसके अंदर option दिया हो सादर से मुलक आप एक second के अंदर answer लगा दो साद से मुलक आएगा सभी का तो आएगा लेकिन थोड़ा question को पढ़ना कि उसमें comparison किया हुआ है या नहीं ठीक है तो चलिए अगला question देखते हैं ये देखिए दोस्तों जुलाई 2018 का अभी जो अपना question paper हुआ है उसमें तो यहां पर आप देख सकते हैं यह आप पूरा sentence पढ़ होगे तो यह देखिए आगे आ रहा है यहां पर मापको दिखा दूए यह देखिए जिस परकार कॉन के ओ दरपन उस पर पढ़ने वाली सभी किर्णों को एक बिंदू पर संगहरित करता है यानि कि यहां पर आप देख सकते कि comparison कर रहा है कि जिस परकार यानिकि जिस तरह स से ठीक comparison कर रहा है यहां पर आप यह पूरा का पूरा sentence पढ़ लेना क्योंकि अगर मैं पढ़ूंगा इसे तो काफी लंबी यह वीडियो बन जाएगी आप इसी वीडियो को रोक के असानी से पढ़ सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते कि जहां पर comparison करते तो उसका अंसर क कि आएगा साधर्षय मूलक तर्क यानिकी एनलोजिकल आर्गिमेंट तो दोस्तों आप देख सकते कि हमारे लिए कितना असान है कितना असान है थोड़ा सा ध्यान देने कि आऊ सकता है और दोस्तों इस तरह से यह कोशन आप बिल्कुल असानी से दो सेकंड के अंदर कर शक और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियोज को शानी से देख सके हैं